jharkhand मुक्ति मोर्चा का बारहवां केंद्रीय महाधिवेशन है। इसको लेकर पार्टी स्तर की तरफ से कई कार्यक्रमों का आयोजन किया गया है। रांची के हरमू स्थित सोहराई भवन में यह महाधिवेशन आयोजित किया गया है। इसको लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने हरमू स्थित सोहराई भवन पहुंचकर jharkhand मुक्ति मोर्चा के बारहवें केंद्र केंद्रीय महाधिवेशन को लेकर की जा रही तैयारियों की जानकारी ली। मुख्यमंत्री ने महाधिवेशन को लेकर की जा रही तैयारियों के संबंध में आवश्यक दिशा निर्देश दिए, जेएमएम के पदाधिकारियों को दिया। महाधिवेशन का आयोजन हर तीन वर्षों में पार्टी के द्वारा किया जाता है। और इस पूरी खबर पर jharkhand news कोऑर्डिनेटर मनोज जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। मनोज जी, लंबा वक्त गुजरता है, तीन साल पर ये इस आयोजन को किया जाता है। आज बारहवां केंद्रीय महाधिवेशन, किस तरीके से तैयारी हो रही है, क्या क्या कुछ खास कार्यक्रम होगा और जेएमएम के लिए कितनी बड़ी बात होगी?
देखिए राहुल, अगर हम बात करेंगे महाधिवेशन की तैयारियों को लेकर के तो तैयारी पूरी हो चुकी है। अब कुछ देर में महाधिवेशन शुरू हो जाएगा और हमारे साथ में पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य हैं। हम इनसे ही जानते हैं कि क्या कुछ इस अधिवेशन में होना है और आ, आ, कितनी देर में अब ये शुरू हो जाएगा।
अब देखिए, अब तो समय हो गया है। हमको लगता है ग्यारह बजे माननीय अध्यक्ष जी का, कार्यकारी अध्यक्ष जी का आगमन हो जाएगा और उसके बाद में झंडोत्तोलन, शहीद वेदी पर माल्यार्पण, स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो जी का भी आज जयंती है, उनके चित्र पर माल्यार्पण के बाद में विधिवत अधिवेशन शुरू हो जाएगा।
दादा, तीन साल पे अधिवेशन होता है, कोविड को लेकर के इस बार काफी एहतियात बरता गया है, कम लोगों को बुलाया गया है। क्या कुछ इस अधिवेशन में होना है? जैसे जानकारी मिल रही है कि कुछ राजनीतिक प्रस्ताव आएंगे, कुछ संविधान संशोधन की भी बात है।
नहीं, राजनीतिक प्रस्ताव तो आते ही हैं, क्योंकि राजनीतिक दल का जब अधिवेशन होता है तो वो तो मस्ट पार्ट है, लेकिन जो सांगठनिक मूल्यांकन है पिछले सत्र का, उसका भी मूल्यांकन हम लोग करेंगे। जरूरत पड़ेगा तो संविधान में संशोधन का भी जो प्रस्ताव है वो भी यदि आती है तो उसको भी हम लोग विचार उपरांत पारित करेंगे।
इसमें और क्या कुछ खास होगा? सरकार के दो साल पूरे हो रहे हैं तो इसकी सरकार की उपलब्धियों को लेकर के जनता के बीच में जाने को लेकर के भी कुछ रणनीति बनेगी, कुछ
नहीं, देखिए, संगठन संगठन होता है, सरकार सरकार होती है। वो उपलब्धि अलग तरह से संगठन के माध्यम से होगी। ये पूर्णतः सांगठनिक कवायद है और उसी के तहत ये रहेगी।
तो इस तरीके से राहुल देखते हैं कि तैयारी मुकम्मल कर ली गई है।
जी।
अब से थोड़ी देर में विधिवत तरीके से ये सारी चीज़ें शुरू हो जाएंगी। जैसा बता रहे थे पार्टी के जो वरिष्ठ नेता हैं सुप्रियो भट्टाचार्य कि यहाँ पे अभी थोड़ी देर में कार्यकारी अध्यक्ष पहुंचेंगे। सबसे पहले यहाँ शहीद की जो वेदी है वहाँ पे माल्यार्पण किया जाएगा और उसके बाद फिर विधिवत तरीके से जो अधिवेशन है वो शुरू होगा और उसमें कुछ राजनीतिक प्रस्ताव आएंगे। उसके साथ ही जो पार्टी के सांगठनिक स्तर पे जो कुछ बदलाव उदलाव होने हैं वो आएंगे।
जी।
हमारे साथ में इस वक्त हमारे साथ में मौजूद हैं हमारे सहयोगी नैयर, जो लगातार पिछले कई दिनों से इस पूरे अधिवेशन को लेकर के जो तैयारी चल रही है उसको लेकर के ये कवर कर रहे हैं।
जी।
नैयर, अगर हम तैयारियों की बात करेंगे तो आज के अधिवेशन को लेकर के कार्यकर्ताओं में, नेताओं में कितना उत्साह है?
देखिए, ये बारहवां अधिवेशन है जेएमएम का और हर दो दो या तीन साल में यह अधिवेशन किया जाता है, जिसमें जो संग, जो राजनीतिक जो संगठन है जेएमएम के अंदर जो अगर संविधान में अगर संशोधन करने की अगर बात होती है तो उस पर जिक्र होता है और उसके तहत ही काम किया जाता है। और साथ ही साथ इस अधिवेशन में इस बात पर भी गौर किया जाता है कि जो सरकार का जो विकास का जो कार्य है कहाँ तक पहुँचे हैं और जहाँ तक नहीं पहुँचे हैं वहाँ उस विधायक को उस उसमें दिशा निर्देश दिया जाता है कि आप वो एक होमवर्क तैयार करिए और इस तरह का कार्य किया जाता है। लेकिन इस अधिवेशन रांची में इससे पहले भी हो चुकी है और यह बारहवां अधिवेशन है और इससे पहले रांची में उन्नीस सौ छियासी में भी।
राहुल राहुल हमारे साथ में पार्टी के एक और वरिष्ठ नेता मथुरा महतो हैं, जो पूर्व मंत्री भी रहे हैं।
जी।
हम इनसे बात करते हैं। आज अधिवेशन हो रहा है, तीन साल पे होता है। अभी अगर इस अधिवेशन को लेकर के कहेंगे तो क्या कुछ और इसमें होना है?
देखिए, jharkhand मुक्ति मोर्चा के बारहवां अधिवेशन है और ये महाधिवेशन में निरंतर चलने वाली ये संगठन के कार्यक्रम है और जिसमें केंद्रीय महाधिवेशन में आज हम लोगों का जो तय होना है उसमें आने वाला रणनीति पार्टी को कैसे और मजबूत किया जाए। बृहद jharkhand में जो jharkhand के अलावे पश्चिम बंगाल, उड़ीसा और मध्य प्रदेश में इन लोगों में कैसे हम लोग मजबूती प्रदान करें बृहद jharkhand के लिए, ये भी निर्णय लिए जाएंगे।
इस अधिवेशन में jharkhand के बाद अगर बात करेंगे तो jharkhand के अलावे बंगाल से भी, bihar से भी, उड़ीसा से भी डेलीगेट्स वगैरह आए हैं और नए जो सांगठनिक चुनाव जो एक तरह से कहा जाए पदाधिकारियों का जो सिलेक्शन होना वो भी होने की बात है।
जी, उन सब सारे चीज़ों पर आज हम लोग यहाँ पर केंद्रीय समिति, केंद्रीय कार्यकारिणी सभी चीज़ों का आज महाधिवेशन में गठन होगा।
तो इस तरीके से देखते हैं राहुल की इस ये जो महाधिवेशन है, इस महाधिवेशन में न सिर्फ राजनीतिक प्रस्ताव आएंगे, जो कुछ संशोधन होना है वो होगा, बल्कि आने वाले दिनों में jharkhand मुक्ति मोर्चा किन सदस्यों को लेकर के किसकी क्या भूमिका होगी, कौन से व्यक्ति किस पद पे रहेंगे और किस तरीके से काम करेगी ये पूरा ये संगठन काम करेगा, इसको लेकर के भी यहाँ एक रूपरेखा तैयार की जाएगी।
जी।
साथ ही jharkhand के अलावे bihar, बंगाल, उड़ीसा में पार्टी का विस्तार किस तरीके से किया जाएगा, इसको लेकर के भी रणनीति बनेगी।
जी।
जी राहुल।
बिल्कुल, तो ये महाधिवेशन काफ़ी खास है। अगर लोगों के शामिल होने की बात करें तो कौन-कौन से प्रमुख जो लोग हैं वो शामिल हो रहे हैं इसमें, और क्या कुछ रणनीति भी तय आगे आने वाले समय के लिए की जाएगी, और खास करके बीजेपी को जवाब देने के लिए, या फिर बीजेपी भी लगातार जो सड़कों पर है वो उतर रही है और ये कह रही है कि जिस तरीके से हेमंत सरकार है वो जनता से कट करके काम कर रही है और जनविरोधी कार्य जो है उनकी नीतियाँ हैं वो नजर आ रही है। तो इन तमाम चीज़ों पर भी किस तरीके से, क्योंकि विपक्ष की अहम भूमिका होती है और बीजेपी की भी अपनी भूमिका रही है, सरकार में हो रही है, इस बार हेमंत सरकार जो है वो सरकार में आई है, तो किस तरीके से इन तमाम चीज़ों को लेकर भी एक जो बृहद पैमाने पर तैयारी है वो देखने को मिल सकती है?
देखिए राहुल, अगर हम बात करेंगे, जैसा कि आप जानना चाह रहे हैं कि आज कौन-कौन से लोग इसमें शामिल होंगे, तो मैं बता दूं आपको कि जो पार्टी के तमाम वरिष्ठ नेता है, प्रदेश के यहाँ के राष्ट्रीय कार्यकारिणी के तमाम जो लोग हैं, उस तमाम पदाधिकारी हैं, वो शामिल हो रहे हैं। उसके अलावे अगर हम बात करेंगे तो bihar, बंगाल, उड़ीसा के भी कुछ डेलीगेट्स यहाँ आ रहे हैं। हालांकि कोविड को लेकर के जो मात्र एक चौथाई ही सदस्यों को यहाँ बुलाया गया है, बावजूद इसके कई लोग यहाँ पे शामिल होंगे।
जी।
मुख्यमंत्री भी यहाँ पे थोड़ी देर में पहुंचेंगे। तो हमारे साथ नैयर हमारे सहयोगी हैं। किन किन लोगों के यहाँ आने की सूचना है और अब तक कौन-कौन से लोग पहुंच चुके हैं?
देखिए, ये महाधिवेशन है, लेकिन इसकी तैयारी जो है विगत पंद्रह रोज पहले से ही शुरू की जा चुकी है और जिसमें bihar, बंगाल, उड़ीसा और जो jharkhand के जो जहां जेएमएम की पार्टी विस्तार नहीं कर पाई है वैसे लोगों को यहाँ बुलाया जा रहा है। और ये इस अधिवेशन में बहुत से ऐसे नए लोगों को पद पद भी दिया जाएगा और जो कार्य जो है कार्य की समीक्षा भी की जाएगी। लेकिन इस अधिवेशन में मेन मुद्दा इस बात का रहता है कि अपनी संगठन में जो कमियां हैं उसको वो वो लोग उजागर करते हैं और उस कमियां को दूर करने की कोशिश करते हैं। हालांकि यह अधिवेशन पहली बार नहीं हो रहा है, ये बारहवां अधिवेशन है। इससे पहले भी कई बार अधिवेशन हो चुकी है। रांची में ये लगभग तीसरी तीसरी बार अधिवेशन हुई है। उन्नीस सौ छियासी में भी एक बार रांची में हुई है और दो हज़ार में हुई है और जो तीसरी बार है दो हज़ार इक्कीस में यह अधिवेशन हो जा रहा है। हालांकि पहले के अधिवेशन में अगर हम देखा जाए तो उस समय जेएमएम सरकार में नहीं थी, ये पंद्रह के बाद ही सरकार में आई है। तो अब जेएमएम यह चाहती है कि इस अधिवेशन के जरिए जो विस्तार है अपनी पार्टी का वो पूरी तरह से करे, क्योंकि सरकार में भी पूरी तरह से है वो। और जो उड़ीसा के जो वो बॉर्डर इलाका है, bihar के जो बॉर्डर इलाका है, वहाँ कहीं ना कहीं जेएमएम की जो पार्टी है वहाँ अपनी दस्तक दे चुकी है और वह इस अधिवेशन के जरिए और अपनी पार्टी या अपने कार्यकर्ताओं को और मजबूत करने की कोशिश करेगी। हालांकि अभी तक से इस अधिवेशन में कोई पार्टी का जो संविधान होता है उसमें कोई फेरबदल की कोई बात अभी सामने नहीं आई है। लेकिन अधिवेशन शुरू होने के बाद कार्यकर्ताओं का क्या मन है और कार्यकारी जो अध्यक्ष है उनका क्या मन है वो देखने वाली बात होगी। लेकिन इस पहली बार अगर दे, देखने से यह प्रतीत हो रहा है कि इस अधिवेशन में जेएमएम की जो पार्टी का जो संविधान है वो पूरी तरह से सही चल रही है।
जी बिल्कुल, तो पार्टी विस्तार और पार्टी संगठन की मजबूती पर बातचीत हो रही है।
तो कहीं ना कहीं संविधान में अगर संशोधन की बात।
बहुत बहुत शुक्रिया।